मैं भारत को भारतियता की माननिता के आधार पर फिर से खड़ा करना चाहता हूँ, उस काम में लगा हूँ महर्शी बागवट कहते हैं कि जिन्दगी में 85 प्रतिशत बीमारियों को हर व्यक्ति स्वयम ठीक कर सकता है तो अब तक जो मैं बात कर रहा था, कल तक, वो 85 प्रतिशत वाला हिस्सा था इसमें से आपको कोई भी बात ऐसी नहीं लगी होगी, जो किसी विशेशग की मदद से करनी पड़े अब तक मैंने जितना भी आपको बताया है, वो सब इतनी सरल और सहज बाते हैं, जो आप स्वयम कर सकते हैं आज मैं आपको पंदरप्रतिशत वाले हिस्से की बात करूँगा जो बचा हुआ पंदरप्रतिशत हिस्सा है जिसमें किसी विश्षग्य की जरूरत है वो वाली बात आपसे शुरू करूँगा लेकिन आज आप महसूस करेंगे व्याख्यान खतम होने के बाद कि अरे ये पंदरप्रतिशत भी हम कर सकते बागवट जी की यही खूबी है वो ये मानते हैं कि दुनिया का हर व्यक्ति विश्षग्य हो सकता है और वो ये भी एक जगह लिखते हैं कि मैं अखेला बागवट नहीं मेरे बाद और भी हो सकते हैं वो ये कहते हैं कि जो व्यक्ति भी अपने शरीर का सूक्ष्म अबलोकन कर सके अब्जर्वेशन सूक्ष्म माइक्रो लेवल पे वो सभी विशेशग्य हो सकते हैं तो विशेशग्य चिकित्सा के इस तर पर आज मैं उनका एक अध्याय आपके सामने लेता हूँ ऐसे उन्होंने लगबग 40 से ज़्यादा अध्याय लिखे हैं उसमें से एक मैं शुरू करता हूँ बागवट जी ये कहते हैं कि जब विशेशग्य चिकित्सावी आप बहुत आसानी से सहचता से कर सके उसमें से उन्होंने एक जगे लिखा है कि इस पूरे भ्रह्मांड में पूरी प्रकरती में ऐसी कई चीज़ें हैं जो एक साथ वात पित्त और कफ तीनों को ठीक करने की शक्ती रखती है बहुत कम चीज़ें ऐसी हैं प्रकरती में जो वाद, पित, कफ तीनों को एक साथ ठीक रखें कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो वाद को अच्छा रखेंगे कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो पित को अच्छा रखेंगे कुछ चीजें ऐसी हैं जो कफ को अच्छा रखेंगे वाद को अच्छा रखने वाली सबसे अच्छी चीज जो आपके घर में है वो है तेल तेल वो जिसमें आप सबजियां बनाते हैं तेल वो जिसमें आप सबजियां बनाते हैं तो सबसे अच्छी चीज वो बोलते हैं कि तेल है, जो वात को हमेशा सम भाव में रखता है, समानता में रखता है, वात को बढ़ने नहीं देता। लेकिन उन्होंने एक शब्द पर जोर दिया है कि तेल का माने शुद्ध तेल। अब यह शुद्ध तेल उन्होंने लिखा साड़े तीन हजार साल पहले, आज के विशलेशन में अगर हम दियान दे, तो शुद्ध तेल का माने तेल की घानी से निकाला हुआ सीधा सीधा तेल, बिना कुछ मिलाए हुए सीधा सीधा तेल, कोई भी मशीन से निकाला हुआ आप तेल खा रहे हैं तो बागवट जी का निवेदन है कि आप तेल शुद्ध खाईए माने रिफाइंड तेल मत खाईए डबल रिफाइंड तेल मत खाईए अब आप कहेंगे जी क्यों नहीं खाएं डॉक्टर तो यहीं बोलते हैं कि रिफाइंड खाओ डबल रिफाइंड खाओ तो आपको हिर्दे गात नहीं आएगा वगरा वगरा ये जो रिफाइन तेल है मैंने इनको देखा है कैसे रिफाइन किया जाता है आप भी देख लें कभी मौका मिले तो बहुत अच्छा होगा किसी भी तेल को रिफाइन करने में 6-7 केमिकल इस्तेमाल होते है और डबल रिफाइन करने में 12-13 केमिकल इस्तेमाल होते है वो सब केमिकल मनुष्य के द्वारा बनाए गए हैं प्रयोग शाला में भगवान का बनाया हुआ एक भी केमिकल तेल को रिफाइंड नहीं कर सकता भगवान का बनाया हुमा ने प्रकरती का दिया हुआ जिसको आप अंग्रेजी में कहते हैं और्गैनिक और्गैनिक एक भी केमिकल नहीं है जो तेल को साफ कर सके एक भी chemical दुनिया में नहीं जितने भी chemical तेल को साफ करने के लिए उपियोग किये जाते हैं वो सब inorganic है और inorganic chemical ही दुनिया में जहर बनाते हैं और उनका combination जहर की तरफ ही लेके जाता है आज की दुनिया में modernism के नाम पर आधुनिक्ता के नाम पर जितने inorganic chemicals जगे जगे इस्तेमाल हो रहे हैं वो सब आपको धीरे धीरे उस तरफ ले जा रहे हैं जहां आप जहर अपने ही शरीर में पैदा कर दें इसलिए refined तेल, double refined तेल गलती से भी मत खाईए बागवट्टी जी कहते हैं कि बागवट्टी जी कहते हैं कि सबसे सरल चिकितसा वो बोलते हैं वो तेल का ही है वो कहते हैं शुद्द तेल खाईए शुद्द तेल माने घानी से निकाला हुआ तेल अब आपके मन में दो प्रशना आएंगे तुरंत कि शुद्द तेल में तो बास बहुत आती है हाँ, सीधा प्रशना दूसरा प्रशना आएगा जी शुद्ध तेल बहुत चिपचिपा होता है और बास अलग से आती है हम लोगों ने जब शुद्ध तेल पर भारत देश के कुछ वेग्यानिकों की मदद से काम किया एक तरह से कहें रिसर्च किया तो पता चला कि तेल का जो चिपचिपापन है वो उसका सबसे महत्वण घटक है तेल में बहुत कुछ होता जैसे मैंने आपको पहले दिन बता है न मिट्टी में माइक्रो न्यूट्रियंट्स है कैल्शियम है आईरन है सिलिकोन है कोबल्ट है ऐसे तेल में भी है हर चीज में है तो तेल का जो सबसे महत्वण हिस्सा है वो उसका चिपचिपपन ही है और जैसे ही तेल में से ये चिपचिपपन निकाला तो पता चला वो तेल ही नहीं बचा तेल जिस चीज के लिए खाया जाता है वो बचा ही नहीं वो हिस्सा ही गायव हो गया फिर हमने देखा कि तेल में जो बास आ रही है बास वो उसका प्रोटीन कंटेंट है तेल में प्रोटीन बहुत है जैसे आपने सुनाए दालों में प्रोटीन होता है दालों में प्रोटीन सबसे ज़्यादा है भगवान का इश्वर का दिया हुआ दालों के बाद दूसरे नंबर पर जो प्रोटीन सबसे ज़्यादा है, वो तेलों में है तो आप जो तेल में देख रहे हैं कि उसकी बास है, वो बास जो है ना, उसका और्गेनिक कंटेंट है प्रोटीन के लिए चार-पांच तरह के प्रोटीन है सभी तेलों में आप जैसे ही तेल की बास निकालेंगे, उसका प्रोटीन वाला घटक गायब हो जाता है अब बास निकाल दिया तो प्रोटीन निकल गया और चिपचिपापन निकाल दिया तो उसका जो फैटी ऐसेड है वो गायब अब ये दोनों ही चीजें गायब हो गई तो तेल नहीं रहा वो पानी है एक तरह से इसलिए बागवट जीनस सूत्र लिखा कि जिंदगी भर वात की चिकितसा अगर आपको करनी पड़ जाए तो बहतर है कि आप शुद्ध तेल खाएं तो वात की चिकितसा ही ना करनी पड़े और मैंने आपको सबसे पहले दिन बताया था कि दुनिया में सबसे जादा रोग वात के ही है सबसे जादा रोग ये घुटने दुखना से लेकर कमर दुखना घड़ियों में दरद ये वात के तो रोग ही तो ये खराब से खराब जो रोग आपकी जिन्दगी में है इन में वात के खतम हो जाने की या वात के पूरी तरह से बिगड़ जाने की भूमिका सबसे बड़ी है दोस्तों सबसे पहले तो चैनल सबस्क्राइब करें फिर लाइक कमेंट और शेयर करें और हां हमारा एंडरोड एप डाउनलोड करना ना भूलें